सोने की है ये
माँ कसम धरनी, तू तो पैदाइशी किस्मत वाला है।
दोस्तों, आपका Filmi Media चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे Nani और Keerthi Suresh स्टारर film Dasara के 20वें दिन के box office collection के बारे में। उससे पहले दोस्तों, अगर आप Filmi Media चैनल पर पहली बार आए हो तो फिल्मों के box office रिपोर्ट जानने के लिए Filmi Media चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, वीडियो को स्किप न करें, वीडियो को अंत तक देखें। बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको बता दूं कि Nani और Keerthi Suresh स्टारर ये film 30 मार्च से सिनेमा घरों में दिखाया जा रहा है। इस movie में Nani और Keerthi Suresh के अलावा दीक्षित शेट्टी भी मुख्य भूमिका में हैं। इस movie को इंडिया में लगभग 2710 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था। यह एक एक्शन थ्रिलर movie है। इस movie का निर्देशन श्रीकांत ने की है। Dasara movie की बजट की बात करें तो इस movie की बजट पैंसठ करोड़ रुपए बताया जा रहा है। film के कलेक्शन की बात करें तो Nani और Keerthi Suresh स्टारर film Dasara को आईपीएल की वजह से काफी ज्यादा नुकसान उठाना पड़ रहा है। आईपीएल की वजह से Nani और Keerthi Suresh की film Dasara के इवनिंग और नाइट के कलेक्शन में गिरावट आ जाती है, जिसका सीधा असर film के कलेक्शन पर दिखाई दे रहा है। इसके बावजूद Nani और Keerthi Suresh की ये film box office पर जबरदस्त प्रदर्शन किया है। दोस्तों, आपको बता दूं कि ये movie पहले दिन box office पर शानदार प्रदर्शन करते हुए 23 करोड़ 20 लाख रुपए की कमाई कर ओपनिंग ली थी। अगर बात करें इस movie के पहले वीक के कलेक्शन के बारे में तो यह movie पहले वीक में box office पर जबरदस्त प्रदर्शन करते हुए उनहत्तर करोड़ 10 लाख रुपए का कारोबार करने में सफल रही थी, जबकि यह movie दूसरे वीक में box office पर 8 करोड़ 21 लाख रुपए का कलेक्शन किया है। वहीं अगर बात करें इस movie के तीसरे वीक के कलेक्शन के बारे में तो Dasara movie सोलहवें दिन यानी रिलीज के दूसरे शुक्रवार को box office पर 35 लाख रुपए का कलेक्शन किया था, जबकि यह movie सत्रहवें दिन यानी रिलीज के तीसरे शनिवार को box office पर 60 लाख रुपए का बिजनेस करने में सफल रही थी। वहीं अगर बात करें इस movie के अठारहवें दिन यानी रिलीज के तीसरे रविवार के दिन के कलेक्शन के बारे में तो ये movie अठारहवें दिन यानी रविवार को box office पर अड़सठ लाख रुपए का कलेक्शन किया था, जबकि यह movie उन्नीसवें दिन यानी रिलीज के तीसरे सोमवार को box office पर 30 लाख रुपए का कारोबार करने में सफल रही है। दोस्तों, इस तरह से Dasara movie के अब तक के 19 दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन उन्नासी करोड़ 24 लाख रुपए हो गया है, जबकि इस movie का पहले 19 दिनों का इंडिया ग्रास कलेक्शन तिरानवे करोड़ 20 लाख रुपए हो चुकी है। अगर बात करें इस movie के अब तक के Worldwide collection के बारे में तो इस movie का अब तक का Worldwide collection 115 करोड़ रुपए हो गया है। वहीं अगर ओवरसीज कलेक्शन की बात करें तो ये movie ओवरसीज मार्केट में अब तक 21 करोड़ रुपए की कमाई कर चुकी है। अगर बात करें इस movie के 20वें दिन यानी मंगलवार के दिन के कलेक्शन के बारे में तो अभी तक जो ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट आ रही है उसके अनुसार यह movie 20वें दिन यानी मंगलवार को box office पर लगभग 30 लाख रुपए की कमाई करती हुई नजर आ रही है। दोस्तों, इस तरह से Dasara movie के अब तक के कलेक्शन में आज यानी 20वें दिन का कलेक्शन जोड़ दिया जाए तो इस movie का अब तक का 20 दिनों का टोटल नेट कलेक्शन उन्नासी करोड़ चौवन लाख रुपए हो जाता है। दोस्तों, अगर आप Nani और Keerthi Suresh की यह movie देख चुके हो तो आप हमें कमेंट करके बताएं कि आपको ये movie कैसी लगी, साथ ही साथ आपको किसकी एक्टिंग सबसे ज्यादा अच्छी लगी। दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फिल्मों के box office रिपोर्ट जानने के लिए Filmi Media चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।